नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। हमने देखा है कि जब से इंटरनेट का क्रेज बढ़ा है तब से ऑनलाइन गेमिंग एक अलग ही लत हो गई है। सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बड़ों को भी ये गेमिंग की लत है और इसी गेमिंग की लत के चक्कर में 14 साल के एक लड़के ने अपने पूरे परिवार का मर्डर कर दिया। कहानी शुरू होती है 14 साल के इस लड़के के रोने से। ये लड़का रोते हुए अपने पड़ोसी के पास जाता है और कहता है कि आप जल्दी से पुलिस को कॉल करो क्योंकि मेरे घर में सभी खूनाखून पड़े हैं और सबको गोली से किसी ने उड़ा दिया है। पड़ोसी ये बात सुनकर डर जाते हैं और तुरंत पुलिस को फ़ोन करते हैं। पुलिस वहाँ पर जाती है मौके पर और देखती है कि सभी की डेथ हो चुकी है, किसी ने बुरी तरह सभी को गोलियों से भून दिया है। कुछ चीज़ें हैं जो पुलिस को खलती है कि सभी की डेथ हुई घर में, लेकिन ये 14 साल का लड़का कैसे बच गया और घर में इतने फ़ोन होने के बावजूद 14 साल का लड़का पड़ोस में क्यों गया। पुलिस ने इस 14 साल के लड़के से पूछताछ करनी शुरू की तो लड़के ने बताया कि वो ऊपर वाले कमरे में सो रहा था और सुबह उठकर नीचे आया तो उसने देखा कि उसकी मदर, उसकी दोनों बहनें और उसका एक भाई सभी मरे हुए पड़े हुए हैं, जिसके बाद वो पड़ोसी के पास गया। लेकिन पुलिस को शक बहुत ज़्यादा हो रहा था तो पुलिस ने सख्ती से पूछा, जिसके बाद लड़के ने खुलासा कर दिया। लड़के ने कहा कि उसको पबजी गेम खेलने की बड़ी आदत लग गई थी और उसकी मदर जो है वो उसकी इस हरकत से बड़ी परेशान चल रही थी। मदर अक्सर उसे टोका करती थी कि गेम मत खेल, पढ़ाई पर ध्यान दे। और जिस दिन ये हत्या हुई उसके एक दिन पहले भी मदर ने उस बच्चे को डांट लगाई थी कि ये सब गेम वेम छोड़ और पढ़ाई कर। बच्चे को हमेशा गुस्सा आता था कि इन लोगों के कारण मैं गेम नहीं खेल पाता हूँ। यही कारण है कि बच्चे ने इन सभी का खेल खत्म कर दिया। इस बच्चे की मदर डिवोर्सी थी जो अपने चार बच्चों के साथ इस घर में रहती थी, जिसमें दो बहनें, एक बड़ा भाई जिसकी उम्र 22 साल है। इन सभी लोगों को इस 14 साल के लड़के ने ख़त्म कर दिया। इस लड़के ने अपनी मदर की लाइसेंस पिस्टल ली। इसकी मदर एक गवर्नमेंट सर्वेंट थी तो उनके पास लाइसेंस बंदूक थी। वो बंदूक लेकर इस लड़के ने सभी पर गोलियां चला दी और सभी को मौत के घाट उतार दिया। ये मामला पाकिस्तान के पंजाब में लाहौर का है और वहाँ की जनता शॉक्ड है इस मामले से। पुलिस पर भी काफ़ी प्रेशर था इस केस को सॉल्व करने का कि आखिर इतनी मौतें एक साथ कैसे हो सकती है, लेकिन फाइनली पुलिस ने ये केस सॉल्व कर दिया है। क्योंकि बच्चा नाबालिग है इसीलिए बच्चे की पहचान छिपाई गई है। साथ ही कहा जा रहा है कि गेम खेल खेल के बच्चे की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, मानसिक संतुलन बिगड़ गया है और जाहिर सी बात है पबजी गेम एक वायलेंट गेम है, गोलियां चलानी है, सामने वाले को मारना है, तो दिमाग में भी यही चलता है। शायद बच्चे ने इसीलिए यही सब किया। अब बच्चे को मेंटली फिट करने के लिए उसके सेशंस लिए जाएंगे। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।